Hello friends, welcome to A one tutor. दोस्तों, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी में यूजी का एक अपडेट आया है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसको ओपन करके रखा है। जब आप इसको स्क्रॉल डाउन करोगे तो एक नीचे में एक अपडेट आया है। मैं इसको एक, एक बार रिफ्रेश कर दूँ दोस्तों, वन सेकेंड। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि अंडर ग्रेजुएशन के इस बार का एक अपडेट अभी कुछ देर पहले जारी किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, इम्पोर्टेंट दो नंबर में important instruction to the selected student for admission in different under graduate course session 2023। तो जैसे इस लिंक पे क्लिक करोगे दोस्तों, इस तरह का जो पीडीएफ है आपके मोबाइल लैपटॉप में डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं important instruction to the selected students for admission in different under graduate course session 2023। तो क्या अपडेट है दोस्तों आपका, वो हम लोग देखते हैं। तो देखिए, सीधा सा कहा गया है, in view of COVID nineteen pandemic following process for admission in different UG course. तो दोस्तों बहुत सारा बदलाव किया गया है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण में। अब admission में आपका क्या-क्या बदलाव किया गया ये हम लोग देख लेते हैं। तो दोस्तों एक नंबर में आप लोग देख सकते हो, list of selected candidates will be displayed both on the university website and chancellor portal under notification head from 23/8/20। तो दोस्तों कहा गया कि कल जो लिस्ट जारी किया गया था वो आप कॉलेज के वेबसाइट पे भी देख सकते हो, नहीं तो चांसलर पोर्टल का जो वेबसाइट है उसमें सारी डिपार्टमेंट का जो लिस्ट जारी किया गया है उसको भी आप लोग देख सकते हो, ठीक है। अब उसमें कहा गया है, दो नंबर में कहा गया है, the selected candidates will have to submit an undertaking in prescribe format along with self attested copies of the following documents. तो दोस्तों कहा है जिन भी स्टूडेंट मतलब जो भी डिपार्टमेंट के लिए आपने अप्लाई किया है और आपका उस लिस्ट में नाम है, तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स को आपको अटैच करके मेल करना होगा। तो मेल कैसे करना होगा ये हम लोग देखेंगे। इससे पहले देखते हैं कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट आपको लगेगा। तो देखिए दोस्तों, चांसलर पोर्टल पे आपने अप्लाई किया था तो उसका एप्लीकेशन फॉर्म, फिर आपका मार्कशीट लगेगा क्लास टेंथ का जिसमें डेट ऑफ बर्थ मेंशन रहना चाहिए, फिर ट्वेल्थ का मार्कशीट लगेगा, फिर ट्वेल्व, ट्वेल्व का दोस्तों आपको एडमिट कार्ड लगेगा, फिर एसएलसी या फिर सीएलसी लगेगा, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट अगर अप्लीकेबल है तो, फिर यहाँ income certificate issued not earlier than March 19, ठीक है, ध्यान रखिएगा। फिर यहाँ दोस्तों BPL certificate if claimed for BPL quota, फिर आपका आधार कार्ड लगेगा। अब ये सारे डॉक्यूमेंट्स को कैसे आपको क्या करना है ये हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों तीन नंबर में all the above documents must be submitted through email to the respective head of department against the email is given below. तो कहने का मतलब ये सारे जो डॉक्यूमेंट है दोस्तों आपको अटैच करके, जैसे कि कहने का मतलब यहाँ पे देख सकते हैं H O D dot subject at the rate D S P M U Ranchi dot A C dot in. इसका क्या मतलब है, जैसे कि आपको लिखना है admission in anthropology, या फिर आपने admission लिया है admission in B B A, आपको लिखना है। फिर आपको का जो मतलब मेल आईडी है बी बी ए डिपार्टमेंट का या हिस्ट्री का, उस पर आपको ये सारे डॉक्यूमेंट को मर्ज करके मेल करना है। अब देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है, जैसे आप मेल कर दोगे उसके बाद soon the department university will be send you a message to deposit fee online in your registered mobile number. जो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है दोस्तों, आ, मतलब आपने मेल कर दिया, उसके बाद डिपार्टमेंट की ओर से एक आपको मोबाइल नंबर पे मैसेज जाएगा, ठीक है, आपको ऑनलाइन फ़ी ये डिपॉजिट करने के लिए। फिर पाँच नंबर में कहा गया है once you deposit the fee you are provisionally admitted in the department. जब आप फ़ी को पे कर दोगे तो आप प्रोविजनली एडमिटेड हो जाओगे जिस डिपार्टमेंट से आपने फॉर्म भरा है, मतलब admission हो जाएगा। छः नंबर में कहा गया दोस्तों, since the admission process is online physical verification of the document will be done later on. जब आपका मतलब डॉक्यूमेंट आप भेज दोगे, जब आपका कॉलेज स्टार्ट हो जाएगा तो फिजिकल वेरिफिकेशन आपका कॉल मतलब आपके डॉक्यूमेंट्स का होगा। और सात नंबर में कहा गया अब अगर किसी भी तरह का फॉर्जरी या डॉक्यूमेंट से छेड़छाड़ होगा जो कि आपने ईमेल में किया है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अलग अलग होगा तो आपको डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ और यहाँ एक चीज़ और कहा गया है, admission shall be cancelled and the fee deposited by you shall be, ठीक है, मतलब कहा गया फॉरफिटेड, ठीक है, मतलब कहा गया दोस्तों कि जो पैसा है आपका वो कट जाएगा, रिफंडेबल नहीं रहेगा और आपका जो admission है वो भी कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए क्या यहाँ पे जिस डिपार्टमेंट का यहाँ पे मेल आईडी दिया गया है, इस डिपार्टमेंट पे आपको जो सारे जो सब्जेक्ट हैं आपके मतलब कि सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये आपको मेल करने होंगे ये सारे डिपार्टमेंट पे, ठीक है। तो ये अपडेट आया, ये अपडेट आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे सारा अपडेट आ चुका है, ठीक है, आप ऐसे करके स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हैं। अब देखिए अंडरटेकिंग फॉर admission फाइनल, ये भी आप डाउनलोड कर लेना, इसको भी शायद करना होगा, ओके। तो आगे का जो अपडेट आएगा मैं आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट करता रहूँगा, ओके। तो वीडियो पसंद आया हो, अपडेट पसंद आया हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना।